Three, two, one.
Hello guys, welcome back to your our YouTube channel. So I hope you all are well. तो आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं comparative politics meaning nature and scope. Comparative politics means that comparative जो है वो डिराइव हुआ है या हम कह सकते हैं, हम कंपैरेटिव वर्ड से ही समझ सकते हैं कि उसमें वो क्या कह रहा है कि कंपेयर करना, वो कंपेयर कर रहा है। अब पॉलिटिक्स में कंपैरिजन की बात हो रही है तो वो ऑर्गन ऑफ द गवर कोई ऑर्गन ऑफ गवर्नमेंट्स हो सकते हैं कि उनके बीच में कंपैरिजन हो रहा है, या फिर हम कह सकते हैं कि किसी अनदर कंट्री का हमारी कंट्री के कॉन्स्टिट्यूशन के साथ कंपैरिजन हो रहा है, किसी भी चीज़ का किसी भी स्टेट की फॉर्म्स में कंपैरिजन हो रहा है, किसी भी चीज़ का किसी भी हमारे जो पॉलिटिक्स से रिलेटेड चीज़ें हैं उनका कंपैरिजन हो रहा है, ठीक है। नाउ अब जो ओरिजिन है comparative politics का वो हुआ था सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद में, ठीक है। अब comparative politics में ये कहते हैं कि डिफरेंट डिफरेंट गवर्नमेंट्स हैं, जैसे उनको कंपेयर करना, एनालाइज करना, उनको उनके टेस्ट्स करना, test through test analysis evaluate, इन्हीं के थ्रू जो होता है हम क्या कर सकते हैं, किसी चीज़ को कंपेयर कर सकते हैं। नाउ बहुत सारी ह्यूमन सोसाइटीज़ जो हैं उनको करेक्टराइज किया जाता है, जैसे कि उनके पॉलिटिकल बिहेवियर को देख के कि एक पर्सन का पॉलिटिकल बिहेवियर भी डिफरेंट होता है, उनके कल्चर्स डिफरेंट होते हैं, लेवल ऑफ पार्टिसिपेशन डिफरेंट होता है, level of modernisation and development, कोई रिच है, कोई पुअर है, कोई मोर डेवलप्ड है, कोई कम डेवलप्ड कंट्री है, स्टेट है या कुछ भी। तो ये सब चीज़ें क्या हो रही हैं, कंपैरिजन है, कंपेयर कर रहे हैं हम, ठीक है। डिफरेंट डिफरेंट कंट्रीज़ जो हैं वो उन्होंने क्या किया है, डिफरेंट पॉलिटिकल और सोशल नॉर्म्स वैल्यूज़ को क्या किया, होल्ड किया, डिफरेंट डिफरेंट सोशल नॉर्म्स और वैल्यूज़ को होल्ड किया हुआ है, जो क्या करती है, डिफ्रेंशिएट करती है किसको, एक दूसरे से। वही चीज़ जो है एक दूसरे से डिफ्रेंशिएशन बनाती है, ठीक है। अब वो कहते हैं कि ऑल थ्रो हम क्या कर रहे हैं, जो ओरिजिन है comparative politics का वो एंशिएंट टाइम से चल रहा है, मीन्स कि एरिस्टोटल के टाइम से चल रहा है, बट वो इतना फॉर्मल नहीं था, ऑर्गेनाइज्ड नहीं था और अनएथिकल नहीं था। बट ये जो चीज़ है कंटेक्स्ट में, मतलब कि अच्छे से बताई कि एक्सप्लेन कब की, after the second world war. Next अब वो बताते हैं कि जो टर्म है comparative politics वो कंपोज हुई है टू वर्ड्स और कॉनोटेशन से, comparative and politics. Comparative means क्या है, कंपैरिजन, ठीक है, कंपैरिजन या फिर कंपेयर करना किसी भी चीज़ को आ, किसी आ, दूसरी चीज़ के साथ, ओके। एज सच जैसे हम एक इंडिविजुअल को भी कंपेयर करते हैं उसकी आइडियाज़ से, उसके बिहेवियर से, उसके पोजेशन से।
किसी दूसरे मेंबर, सोसाइटी के किसी दूसरे मेंबर के साथ। अब हमने ये तो पढ़ा कि comparative politics क्या है, बट अब हम पढ़े कंपैरेटिव का क्या मीनिंग है। अब हम पढ़ेंगे पॉलिटिक्स का मीनिंग। पॉलिटिक्स जो है वो डिराइव हुआ है ग्रीक वर्ड से, जो है पॉलिस, जिस, जो किसको रेफर करता है, एक सिटी स्टेट को रेफर करता है, एक स्मॉल सिटी स्टेट को, किसकी, ग्रीस की। अब इस, ये एक अनदर वर्ड से भी डिराइव्ड हुआ है, वो है पॉलिटिकस, ठीक है। नाउ अब वो कहते हैं कि जो comparative politics है वो रेफर करती है वेरियस पॉलिटिकल एक्टिविटीज़ से, इंस्टीट्यूशन से, प्रोसेसेस से और other related aspect, aspects of different countries in a comparative way. अब डिफरेंट डिफरेंट स्कॉलर्स जो हैं उन्होंने क्या किया है, अपनी टर्म यूज़ की है, अपनी डेफिनेशन दी है किसको लेकर, comparative politics को लेकर। तो हम कुछ मेन इंपॉर्टेंट जो थिंकर्स हैं उनके बारे में पहले पढ़ते हैं। According to M Curtis, comparative politics is concerned with significant regularities, similarities, differences in their working of political institution and political behavior. ये क्या कहते हैं कि comparative politics जो है वो कंसर्न करती है किसके साथ, कुछ रेगुलरिटीज़ के साथ, कुछ सिमिलैरिटीज़ के साथ और कुछ डिफरेंसेस के साथ। जो भी मतलब वर्किंग कर रहे हैं पॉलिटिकल, मतलब पॉलिटिकल इंस्टीट्यूशन के अंदर काम कर रहे हैं, उनके बिहेवियर में भी क्या आती हैं, सिमिलैरिटीज़ आती हैं, डिफरेंसेस आते हैं, इंस्टीट्यूशंस में भी आती हैं ये सब चीज़ें। तो इन यही चीज़ें कंपेयर करते हैं। मतलब कि अगर ऑफकोर्स सी बात है कि हम टू गर्ल्स के बारे में बात कर रहे हैं तो उनकी अलग-अलग अब बिहेवियर है, उनकी अलग-अलग मतलब उनकी अलग-अलग क्वालिटीज़ हैं। एक हम कहेंगे अच्छी है, एक बुरी है, तो हम ये क्या कर रहे हैं, कंपेयर कर रहे हैं उसको। एक इंटेलिजेंट है, एक इतनी इंटेलिजेंट नहीं है, तो हम वो उनका क्या कर रहे हैं, कंपैरिजन कर रहे हैं। तो वही चीज़ कह रहे हैं कि उनके अंदर क्या सिमिलैरिटीज़ हैं, क्या डिफरेंसेस हैं, तो ये चीज़ हम कंपेयर ही तो कर रहे हैं ना उनको कि हाँ भाई दोनों, अ, पढ़ने, एक पढ़ने में अच्छी है, एक पढ़ने में थोड़ी ऐसी है, लेकिन दोनों नेचर वाइज अच्छी हैं, तो हम क्या कर रहे हैं, इनका कंपैरिजन कर रहे हैं। Now the another important scholar which is E A Freeman. अब इन्होंने क्या अपनी, अ, डेफिनेशन दी है हमारे comparative politics को लेके, वो हम डिस्कस करते हैं। सबसे पहले हम रीड आउट करते हैं उन्होंने डेफिनेशन क्या दी है। Comparative politics is the comparative analysis of the various form of governmental and diverse political institutions. ये भी वही चीज़ कह रहे हैं कि comparative politics क्या है, हमें क्या करना है, एनालिसिस करना है। एनालिसिस करेंगे तभी हमें क्या पता चलेगा, उनके बीच का कंपैरिजन डिफरेंस पता चलेगा, सिमिलैरिटीज़ पता चलेंगी। और उसके किन के बीच में, लेकिन with the forms of government और द इंस्टीट्यूट पॉलिटिकल इंस्टीट्यूशन का कंपैरिजन, क्योंकि हमें किसका बात कर रहे हैं, कंपैरेटिव किसकी कर रहे हैं हम, पॉलिटिक्स की कंपैरिजन की बात कर रहे हैं, तो हम पॉलिटिकल इंस्टीट्यूशंस की कंपैरिजन के और फॉर्म्स ऑफ गवर्नमेंट के जो भी कंपेयर कंपेरेटिव कंपेयर है उनका, वो हम पढ़ेंगे। जैसा कि हमने डेफिनेशंस पढ़ी, समझी, हमें ये इन डेफिनेशंस को पढ़ के क्या पता चला कि जो comparative politics है वो स्टडी है किसकी, वेरियस पॉलिटिकल सिस्टम्स की, फॉर्म्स ऑफ गवर्नमेंट की, इंस्टीट्यूशंस की, इंस्टीट्यूशन चाहे फॉर्मल हो चाहे इनफॉर्मल हो, political beliefs, norms, values, political activities, political cultures, behaviours, etcetera etcetera. जो वेरियस एस्पेक्ट्स हैं पॉलिटिक्स के वो in the context of comparative politics जो है वो स्टडी किए जाते हैं थ्री ब्रॉड कैटेगरीज के अंदर, ब्रॉडर कैटेगरीज के अंदर। फर्स्ट है political activity, political process, political power. अब पॉलिटिकल एक्टिविटी क्या होती है जो इंक्लूड करती है various formal, informal, government, non state agencies, organisations और वेरियस काइंड ऑफ एक्टिविटीज़ जो डायरेक्टली और, uh, इनडायरेक्टली पॉलिटिक्स से रिलेटेड होती हैं। तो उन सब चीज़ों, पॉलिटिकल एक्टिविटी मीन्स पॉलिटिक्स से रिलेटेड, पॉलिटिकल बिहेवियर में कौन सी कौन सी एक्टिविटी हो रही है, उनसे जितनी भी रिलेटेड होती है उन सब चीज़ों से रिलेटेड होती हैं, ठीक है, इस इनको इंक्लूड करती है अपने में। Political process means political process जो है वो इंक्लूड करता है और स्टडी करता है वेरियस फॉर्म्स ऑफ टैलेंट्स को, और ये कुछ नॉन पॉलिटिकल फैक्टर्स के अकाउंट में भी आता है। मीन्स कि कुछ नॉन फैक्टर, पॉलिटिकल फैक्टर्स होते हैं जो क्या करते हैं, इफेक्ट करते हैं पॉलिटिकल प्रोसेस को, उनको, उनकी बात कर रहा है, ठीक है। अब इन थर्ड में आते हैं हम पॉलिटिकल पावर में। पॉलिटिकल पावर जो है वो इंक्लूड करती है किसको, study of struggle for power, मतलब कि पावर के लिए जो स्टडी होती है, अपने पावर के लिए स्ट्रगल करना, उस चीज़ की स्टडी से, पावर रिलेशन से, जितने भी पावर से रिलेटेड रिलेशंस होते हैं, और पावर को कैसे शेयर करना है, मतलब पॉलिटिकल सिस्टम के अंदर जैसे हमने लेजिस्लेटिव, एग्जीक्यूटिव, जुडिशरी बनाया है, उनको कैसे हमने रखना है, कि मतलब जैसे सबको इक्वल पावर दी गई है, कोई सुप्रीम नहीं है, कोई हायर अथॉरिटी नहीं है, वैसा कि मतलब सबको इक्वल रखना है।